जमू और कश्मीर में आज से अगले 72 गंटे के दोरान कुछ हिस्सों में पारिश और परवपारी के असार है मोसम विज्ञान की इंद्र ने बताया है कि पश्मी विश्वों के कारण 6 और 7 नेवंबर को कुछ इलाकों में 4 से फुर्ट तक परवपारी हो सकती है तो वहीं मोसम विगणने पर जमू शिरनगर ले राष्ट राजमार के साथ राजोरी एफ शोप्यान को चोड़ने वाला मुगल रोट पर भावित हो सकता है जमू और कश्मीर संभागों के परशासन को बरवपारी से संबादित शेत्रों में होने वाले परिशानियों सेट्टे पटे के लिए सबी जरूरी परबंद करने को कहा गया है आज सुबा से ही अगर जमू शहर की बात की जाए तो जमू शहर में बादल शाय है और इसके साथ साथ विजिबिल्टी भी कम नजर आ रही है उदर ले और कार्गल में रात का नियुतम तापान शुने टिग्री से नीचे चल रहा है परदेश के उंचाई वाले शेत्रों में चार फुर तक बरपारी हो सकती है गुलमर्ग और सोनमर्ग में एक फिट तक बरप गिर सकती है तो वहीं पैलकाम में अच्छी बरपारी के आसार है उमीद की जा रही है कि इसके बाद ठंट का आगास चमो कश्मीर में देखने को मिलेगा